आप सभी का मेरे YouTube channel Gothrough Fine Art में स्वागत है। फ्रेंड्स, जो भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनसे फिर से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग ने यहाँ पे देख ही लिए होंगे कि आज का टॉपिक आप लोग का राम गोपाल विजयवर्गीय है। और मैं बता दूं कि इनसे क्वेश्चंस भी आया था, मेघदूत Ugc net में क्वेश्चंस भी आया था कि मेघदूत किसने बनाया, तो मेघदूत आपके रामगोपाल विजयवर्गीय का ही है। मेघदूत और भी एक दो आर्टिस्ट ने काम किए हैं, but the art work is famous for Ram Gopal Vijayvargiya. Now we are talking about the Ram Gopal Vijayvargiya. तो आप लोगों को मैं कुछ होमवर्क देना चाहूँगी, वो होमवर्क क्या है मैं आप लोग को बताऊँगी, बट सबसे पहले मैं ये बता दूं कि मैं आप लोग को क्या करवाने वाली हूँ। तो करवाऊँगी फॉर श्योर Ram Gopal Vijayvargiya पे ही वर्क होगा। और आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि ये वीडियो नारायण श्रीधर बेंद्रे पे बनाई हूँ, ज़रूर इनको देख ले, बहुत ही अच्छा वीडियो है, कल ही मैं अपलोड की थी और आशा करती हूँ, आशा नहीं मुझे लगता है कि फॉर श्योर आप लोग को बहुत पसंद आएगा, क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज है ना हिंदी में, हिंदी में लिखा हुआ है। जैसा कि आप लोग हमेशा कहते हैं कि मैम वीडियो हिंदी में लाइए, तो हिंदी में लिखा हुआ है, बट इसको मैं ट्रांसलेट इंग्लिश में भी की हूँ। ट्रांसलेट जो है इंग्लिश में भी किए हैं। That means कि अगर आपको हिंदी में प्रॉब्लम है तो आप पेन एंड कॉपी लेके बैठ सकते हैं और इंग्लिश में मैं ट्रांसलेट करते जा रही हूँ तो आप वहाँ से नोट करते जा सकते हैं नोटबुक में। ओके, तो हमारा टॉपिक सबसे पहले था राम गोपाल विजयवर्गीय, और जैसा कि देख रहे हैं कि हम आपके सामने इमेज लेके आए हैं, तो इमेज के बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम बता दें कि राम गोपाल विजयवर्गीय कौन है। कॉपी और पेन कलम लेके बैठे, क्योंकि होमवर्क यही है। पहले होमवर्क बता दूं, होमवर्क ये है कि राम गोपाल विजयवर्गीय का जन्म कब हुआ, कहाँ के रहने वाले हैं, ये किसके लिए प्रसिद्ध है, इनको कौन कौन सा अवार्ड मिला है, ठीक है, कहाँ से इन्होंने अपने बी एफ ए किए हैं, कहाँ से एम एफ ए किए हैं, ये सब आप लोग को बताना है, ना कि मुझे। मैं एक ग्लिम्स दे दूंगी, मैं अभी बोलते जाऊंगी, बट कमेंट में आप लोग को करना है, तो आप लोग ध्यान से सुनिए। चाहिए तो जो मैं कह रही हूँ उसको लिख सकते हैं और उसी को आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं कमेंट में। तो मेक श्योर कि जो सबसे पहले कमेंट करेंगे, जो सबसे पहले कमेंट करेंगे वो उसके नेम को मैं शाउट आउट करूंगी और उनको गोल्ड अवार्ड से नवाजा जाएगा। ठीक है, गोल्ड अवार्ड से नवाजा जाएगा। तो जल सुनिए और लिखते जाइए। देखिए, राम गोपाल गोपाल विजयवर्गीय जो कि हैं एक इंडियन पेंटर हैं। कौन से पेंटर हैं? इंडियन पेंटर हैं। That means कि भारतीय कलाकार हैं। हिंदी वाले लिखते जाइएगा, भारतीय कलाकार हैं। और इनका जन्म कब हुआ था मैं बता दूं, इनका जन्म आपका उन्नीस सौ पाँच में हुआ था और मृत्यु दो हज़ार तीन में हुआ था। So he was born on nineteen hundred five and he is death he was death on two thousand three. He was also a poet and a writer. तो ये एक कवि भी थे और साथ ही साथ एक राइटर भी थे।
Okay, now we are talking about the इनके लाइफ के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, इनके कैरियर के बारे में। तो बता दूं कि इनका जो जन्म उन्नीस सौ पाँच में बेलर, जो कि सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, बालेर के सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट में राजस्थान में हुआ था। कहाँ हुआ था? राजस्थान में हुआ था। यानी कि राम गोपाल विजयवर्गीय जो कि हैं राजस्थानी हैं। और इन्होंने अपनी जो शिक्षा ली है, इन्होंने Maharaja school of arts in Jaipur से, Maharaja school of arts in Jaipur से लिए थे। और उस टाइम के जो प्रिंसिपल थे, उस टाइम के प्रिंसिपल जो थे असीत कुमार हल्दर थे, असीत कुमार हल्दर थे। बताइएगा कि असीत कुमार हल्दर और कहाँ पे प्रिंसिपल रह सके हैं, क्योंकि इन्होंने दूसरे भी जगह पे प्रोफेसरशिप किए हैं। तो कमेंट में बताइएगा कि असीत कुमार हल्दर ने और कहाँ पे प्रोफेसरशिप किए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग के लिए लीव रही हूँ, तो आप लोग कमेंट में कीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इन्होंने अपनी जो फर्स्ट एग्जीबिशंस की थी, इन्होंने अपनी फर्स्ट एग्जीबिशंस नाइनटीन ट्वेंटी एट में किए थे arts and craft society Kolkata में। कहाँ पे? कलकत्ता में। देखिए इनके काम देख सकते हैं कितना अच्छा है। अनटाइटल कृष्णा विथ गोपीज कितने अच्छे से दिखाया गया है, पूरा एक मिनिएचर का ग्लिम्स लग रहा है। बसोली पेंटिंग है, क्योंकि Basohli is also known for Krishna and gopis, I mean Radha and Krishna. दूसरा भी देखिए पूरा एकदम मिनिएचर है ना, मुगल मिनिएचर कह सकते हैं, बसोली कह सकते हैं। जैसे कि अगर हम ये सेकंड वाला अनटाइटल देखें तो इसमें थोड़ा सा मुगल का आ, ये लग रहा है छवि, और इसमें अगर हम देखें तो बसोली ऐसा, मतलब आ, कह सकते हैं कि ये मिनिएचर आर्ट से काफ़ी इंस्पायर्ड रहे होंगे। अगर हम और इनके बारे में बात करें तो इन्होंने बहुत सारे मैगजीन्स के लिए भी काम किए हैं, जैसे कि आ, इन, इनके इनके रिव्यू है धर्मयुग में है। ओके, ये काम देख लेंगे। देखिए कितना अच्छा सा वॉश टेक्निक का यूज किया हुआ लग रहा है। तो आप लोग मुझे जन्म बताइएगा इनका कि जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, और साथ ही साथ आप लोग को ये भी बताना है कि इनको कौन कौन से अवार्ड से नवाजा गया है। मैं आप लोग को बता दे रही हूँ, तो आप लोग नोट आउट करते जाइएगा। जैसा कि मैं कही हूँ कि नारायण श्रीधर बेंद्रे, अगर ये नारायण श्रीधर बेंद्रे आप पढ़ लेते हैं तो इसके बाद आपको ये आर्टिस्ट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ इसमें मेंशन कर दी हूँ। यहाँ पे मैं बता दूँ कि नारायण श्रीधर बेंद्रे के दो काम हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है थॉर्न, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कांटे कांटे, और दूसरा है गॉसिप, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं गपसप, हिंदी में बोलते हैं गपसप। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट काम है और हमेशा U G C net, K V S, N V S, T G T, P G T, L T grade किसी भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, और यहाँ पे आप लोग को कमेंट करना है कि ये एक मैं इमेज दिखा रही हूँ, आप लोग को बताना है कि ये इमेज कौन सा आर्टिस्ट का है, ये इमेज कौन से आर्टिस्ट का है, कौन से कलाकार ने इस इमेज को बनाया है। बहुत ही मैं आपको हिंट दे देती हूँ, एक हिंट देती दे देती हूँ, ये टैगोर फैमिली से बिलोंग करते हैं। He is belong from the Tagore family. तो अब जल्दी से कमेंट कीजिए कि ये काम कौन से आर्टिस्ट का है। अगर आप इसके काम का नाम बता सकें तो बहुत अच्छा होगा, मैं उनका भी नाम शाउट आउट करूँगी अपने चैनल पे, जो सबसे पहले कमेंट करेंगे, सबसे पहले जिनका कमेंट आएगा। तो अच्छे से इमेज को देख ले लीजिए, मैं जूम करके भी आप लोग को दिखा देती हूँ। Zoom in and zoom out करके देखिए कितने से सिलाई मशीन्स वगैरह दिखाया गया है, घर के एनवायरनमेंट को कैप्चर किया गया है। See how beautifully things are painted. तो मैंने ऑप्शन भी आप लोग को दे दी हूँ कि ये टैगोर फैमिली से बिलोंग करते हैं, ताकि आप लोग के लिए ईजी हो जाए। और जैसा कि मालूम है कि Ugc net में हमें इमेजेस दिए जाते हैं। और ये भी बता दूं कि अभी जो मैं प्रिपरेशन करवा रही हूँ, बार बार सब टी जी टी पी जी टी कह रहे थे, तो ये टी जी टी पी जी टी के लेवल पे ही है, बट यही क्वेश्चंस आपको K V S, N V S, D S S B किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो मेन फोकस हमारा टी जी टी पी जी टी और K V S, N V S है, क्योंकि इसके जो क्वेश्चन होते हैं ना ये सिमिलर होते हैं, इसमें ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं होता है। जो क्वेश्चंस KVS में आते हैं उसी टाइप के questions N V S, D S S B, T G T, P G T में आते हैं। Dssb में थोड़ा सा डिटेल पूछते हैं, थोड़ा सा अंदर की ओर जाते हैं, थोड़ा सा डिटेल में पूछते हैं। तो Dssb के लिए मैं अलग से कुछ वीडियो बना दूंगी। ये अंजुम सी बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट है, जरूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि इसी साल इनकी मृत्यु हो गई है। और ये बहुत ही फेमस आर्टिस्ट अर्पिता सिंह और परमजीत सिंह की बेटी थी, तो ज़रूर इनकी वीडियो देखिएगा। ये इनकी डेथ जो है कैंसर से हुई थी, दो एक साल से कैंसर से ये परेशान थी। अभी देखिए A to Z fine art visual art, A to Z fine art visual art एक मेरा चैनल है, इसको जाके सब्सक्राइब करके ऑल पे सब्सक्राइब करना है, ऑल पे बटन क्लिक करना है ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिले। और इस पर हम पेपर वन के तैयारी करवाना स्टार्ट कर दिए, तो जाके विजिट कीजिए। टी जी टी पी जी टी के जो भी हिंदी के क्वेश्चंस आते हैं, जो भी इंग्लिश के एंटोनिम सिनोनिम आते हैं, वो सब यहाँ पे करवाया जाएगा। तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ग्रामर भी हम कवर करेंगे। ये जो सेवनटीन डेज की स्ट्रेटेजी वाली वीडियो है, इसको तो मैं बोलूँगी कि आप लोग प्लीज़ प्लीज़, एक पंद्रह दिन की स्ट्रेटेजी थी, एक सेवनटीन डेज की स्ट्रेटेजी थी और एक एक घंटे का क्लास का महासंगम था, क्रैश कोर्स था, वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि वो वीडियो किसी भी एग्जाम के लिए आपको लाभकारी देगा कि कोई भी एग्जाम आप अगर क्रैक करना चाहते हैं तो उसे आप लोग ज़रूर देख के जाइएगा। ओके, तो ये हमारा इमेज हो गया। I think एक इमेज और था, एक इमेज आया नहीं है, तो हम उस इमेज को ले आते हैं सबसे पहले।